हाई अब्रिवान कैसे हो आप सब वेलकम है आपका निशूज आइडिया में होप कि आप सब अच्छे होंगे मज़े में होंगे और आज किस वीडियो में मैं आपके साथ रेकिन वाली हो टोनर का रिव्यू जो की होने वाला है गुड़ वाइब से जो यह वीडियो को शुरू करते हैं एंड तक जरू देखिएगा होप कि आपके लिए हल्फुल रहे तो यहां पर मैं बात करने वाली हूँ गुड़ वाइब का रोज हेप टोनर स्किन क्लेरिफाइंग टोनर के बारे में यहां पर देख सकते हो पाकिंग कुछ इस तरह की य स्प्रे बॉटल में आता है यहां पर पैकेजिंग के ऊपर सारा कुछ मेंशन किया गया है जो कि आप इजली पर सकते हो इंग्रीडेंट हाउ तो यूज बहुत सारा कुछ यहां पर यह है गुड़ वाइप का रोज हेप स्किन क्लेरिफाइंग टोनर नो पेराबिन्स नो अलकोहल, no mineral oil, no sulfates and no animal testing बहुत ही अच्छी बात है एंसुटल for all skin types है यह जो टोनर है हमारी स्किन को बहुत अच्छे से हाइडरेट करता है डीपली and clean करता है जो pores होते हैं उसको minimize करता है and छोटा दिखाने में help करता है स्किन को tighten बनाता है, brighten करता है, pH level को balance करके रखता है and radiant glow add करता है माई स्किन में इन में ingredient बहुत ही अच्छे अच्छे है, इनके अंदर ingredient है, रोजिप oil, cucumber fruit extract, coffee extract है, tea tree leaf oil है and green tea extract है, बहुत ही अच्छे अच्छे ingredient है, इसमें argan oil यूज किया गया है, perfume है जो कि हमाई skin के लिए बहुत ही अच्छा होता है so suitable for all skin types है, men women सभी use कर सकते हो and इसकी MRP की बात करूँ तो to 15 रूपीज है and 120 ml आपको product quantity मिलती है, यहां पे mention किया गया है, आप पढ़ सकते हैं 2 साल की self life मिल जाती है, 2 साल तक आप इसे use कर सकते है and कैसे इसे apply करें तो बहुत ही आसान है इसे use करना इस तरह से यह open हो जाता है, देख सकते हो, travel friendly है, easily आप इसे कहीं भी carry कर सकते हो, कोई product leakage नहीं होता जो कि बहुत ही अच्छी बात है, यहां पे आपको इस तरह से spray करना है और product आपका निकलता है, fragrance बहुत ही अच्छी है, तो कैसे इसे apply करें, clean face पे आप इसे इस तरह से पूरे face and neck पे पहले face को clean करें, and pad dry करें, उसके बाद toner लगाए, इस तरह से spray करें पूरे face and neck पे, and fit आप इसे dry होने दे, उसके बाद आप कोई भी moisturizer या sunscreen अप्लाई करें, so best gel के लिए आप इसे two time daily use करें, morning and evening में, night skin के routine में, बहुत ही अच्छा result है इसका, easily skin में अब्जॉर्ब हो जाता ह बिल्कुल चिप चिपा feel नहीं होगा, so fragrance भी बहुत ही अच्छी है, तो आप इसे बिल्कुल try कर सकते हैं, मैं अभी आप देख सकते हो, ये खतम होने वाला है, इतना खतम हो गया है, so made in India brand है, good vibes के सभी product बहुत ही अच्छी होते हैं, जो जहां तक मैंने अभी use किया है, so य ये थी आज की वीडियो, hope कि आपके लिए helpful रही हो, और अगर helpful रही है, तो like करें, share करें, comment करके बताएं, and मेरे चैनल को subscribe करें, मुझे support करें, so मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, अब तक के लिए bye bye and take care, और हाँ अपने आखों को बचाते हुए, इसे spray करना है, अगर first time use करें, तो pass day जरू कर लीजेगा, so मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तर के लिए bye bye and take care, thank you so much for watching, bye